चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए इस लाल कलर के बटन पर क्लिक करें और उसके बाद इस घंटी जैसे आइकन पे ज़रूर क्लिक करें। फिर यहाँ एक चेकबॉक्स आएगा, send me all notification for this channel, इस पर क्लिक करके इसको सेव कर दें। चैनल सब्सक्राइब हो गया है। उसके बाद आप वीडियो के नीचे ज़रूर लाइक बटन पर क्लिक करें। अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक का ऑप्शन भी है। कोई भी प्रॉब्लम है आपको इस वीडियो से संबंधित तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें लिख सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त दीपक और deepak eduworld में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम सीखेंगे insert menu के अंतर्गत hyperlinks का उपयोग करना। hyperlinks का काम होता है किसी भी फाइल या फोल्डर को डॉक्यूमेंट्स में लिंक देना, चाहे आप टेक्स्ट के जरिए लिंक दीजिए, पिक्चर के जरिए दीजिए या शेप्स के जरिए लिंक लगाइए। तो अभी हम पढ़ेंगे इस वीडियो के अंदर कि टेक्स्ट, पिक्चर और शेप पे हम लिंक कैसे लगाते हैं। तो मान लीजिए यहाँ रिकॉर्ड आपको दे रखा है, राम, श्याम, ओम, कुछ एम्प्लॉय पर्सन्स दे रखे हैं। अब हमें क्या करना है, मान लीजिए हमने इनका डाटा जो स्टोर कर रखा है वो अलग से स्टोर कर रखा है और इन पे जब हम क्लिक करें नेम्स पे तो इनसे एसोसिएटेड जो भी डाटा है वो आपका स्क्रीन पे दिखे, मतलब फोल्डर ओपन हो जाए या जो भी रीज़न हो सकता है। तो आपने सिंपल क्लिक कर लेना है। जैसे मैंने राम पे क्लिक कर लिया है, हाइपरलिंक पे जाइए और यहाँ से लोकेशन ले लीजिए जहाँ से आपका फाइल फोल्डर सेव है जिसको लिंक करना है। तो डेस्कटॉप से मैंने क्या कर दिया, एक बैनर्स नाम से फोल्डर है, इस पर क्लिक करके ओके कर देंगे तो ये लिंक आपका क्रिएट हो गया है। अब आप देखोगे जैसे ही लिंक लगा दिया है तो ब्लू कलर आ गया, अंडरलाइन आ गई है, लिंक की पहचान होती है टेक्स्ट पे। तो जैसे ही कर्सर लेके जाओगे लिटिल हैंड बनेगा, तो आप यहाँ क्लिक कर लीजिए और इसको यस कर दीजिए तो ये आपका फोल्डर ओपन हो जाएगा। हटाने के लिए क्या करना है, आप इसको सिलेक्ट कर लीजिए, हाइपरलिंक पे जाइए और यहाँ पे रिमूव लिंक का ऑप्शन है, क्लिक कर दीजिए, लिंक आपका हट जाएगा। अब हम ट्राई करते हैं पिक्चर पे हम या शेप पे कैसे लगाएंगे। तो मैंने क्या किया, इंसर्ट ऑप्शन पे जाके एक शेप को ड्रॉ कर लिया। ये शेप मैंने बना ली यहाँ पे। अब इस पे हमें लिंक लगाना है तो शेप आपकी सिलेक्ट है, क्लिक कर लिया है। उसके बाद आप इंसर्ट पे जाइए, हाइपरलिंक पे क्लिक कीजिए, जो भी फाइल या फोल्डर है उस पर आप क्लिक कर लीजिए जहाँ से भी लेना है लोकेशन वगैरह, तो उसको आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद ओके कर दीजिए तो ये आपका लिंक यहाँ पे लग गया है। जैसे ही कर्सर लाओगे ऊपर तो लिटिल हैंड बनेगा। इसकी पहचान ये है शेप वगैरह की या पिक्चर की कि उस पर लिटिल हैंड बनेगा, अंडरलाइन तो आएगा नहीं क्योंकि ये टेक्स्ट नहीं है। तो जैसे ही क्लिक करोगे, परमिशन मांग रहा है, ओपन करनी है फाइल नहीं करनी, तो यस करोगे तो फाइल आपकी या फोल्डर आपका जो है ओपन हो जाएगा। दोस्तों इसी तरह से आप जो लिंक लगाओगे, ऑडियो, वीडियो, पिक्चर, एनिमेशन, किसी भी तरह की फाइल को आप लिंक दे सकते हो। सेम इसी तरह से पिक्चर पे लिंक लगेगा, पिक्चर पे क्लिक करके हाइपरलिंक पे क्लिक करके लिंक लगा लेना तो वो लग जाएगा। अब हटाएंगे कैसे, अगर मैं इस शेप पे क्लिक करता हूँ तो ये तो ओपन हो जाएगा। हटाएंगे कैसे, उसके लिए आपने क्या करना है, कीबोर्ड से कंट्रोल की प्रेस करनी है और उसको दबाए रखना है। शेप पे क्लिक कर लेना, शेप सेलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद हाइपरलिंक पे जाना और रिमूव लिंक पे क्लिक कर देना तो लिंक आपका हट गया है। इस पर क्लिक करिए, कुछ भी नहीं होना क्योंकि लिंक हमने हटा दिया है। सेम इसी तरह से पिक्चर पे होगा, आप ट्राई कीजिए।
दोस्तों hyperlink के अंदर भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं कि बहुत सारा जो इसका मेन यूज़ है वो अभी मैं अगले वीडियो के अंदर बताऊंगा कि कैसे हम hyperlink में ईमेल के ज़रिए लिंक दे सकते हैं या अपने डॉक्यूमेंट्स, न्यू डॉक्यूमेंट्स के लिए हम लिंक दे सकते हैं कि हम कहीं क्लिक करें तो नया डॉक्यूमेंट आ जाए, या फिर हम डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो पेजेस हैं, शीट्स हैं, उन पर कैसे आसानी से मूव कर सकते हैं hyperlink की हेल्प से। तो ये आगे हम पढ़ेंगे अगले वीडियोज़ के अंदर, तब तक आप ये पढ़िए। कोई भी प्रॉब्लम है वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हो। दोस्तों अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताज़ा जानकारी प्राप्त करने के लिए। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए। Thank you दोस्तों, have a nice day.